हार कर भी वो हारते नहीं जो हृदय के उत्साह को मारते नहीं। जीत उनकी निश्चित होती है जो मुसीबत से डरना जानते नहीं। ये पंक्तियां इस वक्त विपक्ष के राष्ट्रपति उम्मीदवार Yashwant Sinha पर बिल्कुल फिट बैठती हैं। राष्ट्रपति चुनाव को लेकर NDA में पड़ी फूट, क्यों उड़ गई है पीएम मोदी की नींद? क्या इस बार NDA का हर दांव होगा फेल? विपक्षी एकता ने कैसे बढ़ाई बीजेपी की चिंता? मायावती के समर्थन के बावजूद कैसे NDA के राष्ट्रपति उम्मीदवार Draupadi Murmu जीती बाजी हार सकती हैं? इन सवालों के जवाब हम देंगे अपनी इस स्पेशल रिपोर्ट में। नमस्कार, मैं हूं परवीन शेख। आप सभी का हमारी इस स्पेशल रिपोर्ट में बहुत बहुत स्वागत है। आप देख रहे हैं राष्ट्रपति चुनाव पर NDA में फूट। अपनी इस रिपोर्ट में आगे बढ़ने से पहले आपको बताते हैं कि राष्ट्रपति चुनाव से जुड़ी कुछ खास बातें। साल 2022 में होने वाले राष्ट्रपति पद के चुनाव सोलहवें चुनाव होंगे। उनतीस जून तक नामांकन, 18 जुलाई को मतदान और 21 जुलाई को नतीजे आएंगे। राष्ट्रपति चुनाव के लिए कुल वोट वेटेज जो है वो दस लाख अस्सी हजार एक सौ इकतीस है। जिस उम्मीदवार को पांच लाख चालीस हजार पैंसठ से ज्यादा वेटेज मिलेगा वो जीतेगा। सात सौ सड़सठ सांसद हैं, जिसमें से 540 लोकसभा और 227 राज्यसभा के हैं और कुल 4033 विधायक हैं। राष्ट्रपति चुनेंगे और हर सांसद के वोट का वेटेज जो है वो 700 है, यानी कुल वेटेज जो है वो तीन लाख तेरह हजार छह सौ होता है। विधायकों के वोट का वेटेज राज्य की आबादी और कुल विधायकों की संख्या से तय होता है। यूपी में प्रति विधायक 208 और सिक्किम में सिर्फ 7 हैं। कुल 4033 विधायकों का जो वेटेज है वो पांच लाख तिरतालीस हजार दो सौ इकतीस है। इस तरह चुनाव के लिए कुल वेटेज जो है वो दस लाख अस्सी हजार एक सौ इकतीस होता है। जीतने के लिए पचास फीसदी यानी पांच लाख चालीस हजार पैंसठ से ज्यादा चाहिए। माना जा रहा है कि दस दशमलव आठ छह लाख के वेटेज वाले इलेक्टोरल कॉलेज में बीजेपी और साथी दलों के पास 50% से कम वोट हैं। विपक्षी राष्ट्रपति पद के उम्मीदवार Yashwant Sinha ने आज संसद में अपना नामांकन पत्र दाखिल किया। उनके साथ कांग्रेस नेता राहुल गांधी और एनसीपी अध्यक्ष शरद पवार भी मौजूद थे। नामांकन दाखिल करने के लिए कांग्रेस ने मल्लिकार्जुन खड़गे और जयराम रमेश सहित कई नेता उनके साथ शामिल रहे। समाजवादी पार्टी के अखिलेश यादव और आरएलडी प्रमुख जयंत चौधरी भी मौजूद रहे। तेलंगाना राष्ट्र समिति के कार्यकारी अध्यक्ष और मंत्री के टी रामाराव भी नामांकन कार्यक्रम में शामिल हुए। मुख्यमंत्री के चंद्रशेखर राव, जिन्हें केसीआर के नाम से भी जाना जाता है, उनके बेटे रामाराव और टीआरएस के कुछ सांसद भी मौजूद थे। Yashwant Sinha की उम्मीदवारी का समर्थन करने वाली पार्टियों में TMC, Congress, CPI, Shiv Sena, NCP, SP, DMK, RJD, NC, AIUDF, NCP, Ralod, PDP और एआईएमआईएम शामिल है। पूर्व केंद्रीय मंत्री Yashwant Sinha को आगामी राष्ट्रपति चुनाव के लिए संयुक्त विपक्ष से सर्वसम्मति के उम्मीदवार के रूप में चुना गया है। आपको बता दें कि Yashwant Sinha ने साल 1990 से उन्नीस तक प्रधानमंत्री चंद्रशेखर की सरकार में केंद्रीय वित्त मंत्री के रूप में कार्य किया था। उन्होंने अटल बिहारी वाजपेयी के नेतृत्व वाली सरकार में भी केंद्रीय वित्त मंत्री के रूप में काम किया। इसके अलावा उन्होंने विदेश मंत्री के रूप में भी काम किया है और इस बार राष्ट्रपति चुनाव में उनका मुकाबला NDA उम्मीदवार Draupadi Murmu से है। राष्ट्रपति चुनाव 18 जुलाई को होना है, वहीं इसके नतीजे 21 जुलाई को घोषित किए जाएंगे। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद का कार्यकाल 24 जुलाई को खत्म हो रहा है। Yashwant Sinha ने इससे पहले कई विपक्षी दलों और बीजेपी से भी समर्थन मांगा था। Yashwant Sinha ने रविवार को कहा था कि उनकी ये लड़ाई व्यक्तिगत लड़ाई से कहीं ज्यादा बड़ी है और जब तक लोग नहीं जागेंगे और पूरी व्यवस्था में सुधार नहीं होगा, हम सुरंग के अंत में प्रकाश नहीं देख पाएंगे। Yashwant Sinha ने कहा कि हमारा लोकतंत्र, हमारा संविधान खतरे में है और स्वतंत्रता संग्राम के सभी मूल्य खतरे में हैं, इसलिए भारत को खतरा है और उन्हें भारत की रक्षा के लिए उठ खड़ा होना होगा। आज हमारे देश की राजनीति इतनी कमजोरियों से ग्रसित है कि लोग सड़कों पर उतरने को मजबूर हो रहे हैं। लोकतंत्र में चीजें ऐसी नहीं होनी चाहिए। राष्ट्रपति भवन को रबर स्टैम्प से अधिक बनना पड़ेगा। राष्ट्रपति चुनाव में केसीआर का Yashwant Sinha को समर्थन देना कई मायनों में काफी महत्वपूर्ण है। उनके इस फैसले ने बीजेपी खेमे में खलबली मचा दी है। NDA ने भले ही आदिवासी महिला उम्मीदवार खड़ी करके एक तीर से कई निशाने साधे हों, लेकिन केसीआर ने भी अपने सियासी पत्ते खोल के साफ कर दिया है कि वो मोदी के विरोधी थे और रहेंगे। राष्ट्रपति चुनाव में टीआरएस ने 2024 के आम चुनावों से पहले ही बीजेपी को घेर लिया है और एहसास करा दिया है कि आगे की राह आसान नहीं है। इस बार के राष्ट्रपति चुनाव में केसीआर ने आखिरी वक्त तक साफ नहीं किया था कि वो किसके साथ जाएंगे, क्योंकि 15 जून को ममता बनर्जी ने विपक्षी खेमे की बैठक बुलाई थी, जिसमें राष्ट्रपति के नाम पर चर्चा होनी थी। उस बैठक से केसीआर ने किनारा कर लिया था, लेकिन अचानक Yashwant Sinha का समर्थन करके केसीआर ने सबको चौंका दिया है। माना जा रहा है कि इस चुनाव में विपक्ष के असली सूत्रधार केसीआर ही हैं। 2024 से पहले बीजेपी को चुनौती देना चाहते हैं केसीआर। 2017 के चुनाव में मौजूदा राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद के मुकाबले कांग्रेस ने मीरा कुमार को उतारा था और वो बुरी तरह हारी थी। तब केसीआर की पार्टी टीआरएस NDA उम्मीदवार के साथ थी। टीआरएस के अलावा एआईडीएमके और वाईएसआरपी, बीजेडी और तेलुगु देशम पार्टी ने भी NDA उम्मीदवार का समर्थन किया था। इस बार टीआरएस प्रमुख के चंद्रशेखर राव NDA से दो-दो हाथ करने का मन बना चुके हैं। केसीआर का मकसद 2024 में बीजेपी के नेतृत्व वाले NDA को चुनौती देना है। इसके लिए वो देश भर में घूम रहे हैं और अभी तक पूर्व प्रधानमंत्री HD Deve Gowda, NCP chief Sharad Pawar, Maharashtra के सीएम उद्धव ठाकरे, दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल, पंजाब के सीएम भगवंत मान, सपा प्रमुख और यूपी के पूर्व सीएम अखिलेश यादव समेत कई बड़े नेताओं से मुलाकात कर चुके हैं। कई नेताओं से अभी मिलने वाले हैं और इसके अलावा केसीआर तृणमूल कांग्रेस प्रमुख और पश्चिम बंगाल की सीएम ममता बनर्जी से भी मुलाकात कर चुके हैं। साथ ही बिहार के सीएम नीतीश कुमार, विपक्ष के नेता तेजस्वी से भी वो मुलाकात कर चुके हैं। तेजस्वी केसीआर से हैदराबाद में मिले थे।
केरल के मुख्यमंत्री पिनराई विजयन ने हैदराबाद में केसीआर से मुलाकात की थी। हालाँकि कांग्रेस और आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री जगनमोहन रेड्डी से फिलहाल दूरी है। समान विचारधारा वाले विपक्षी दलों से मिलकर एकजुटता लाने की कोशिश में लगे केसीआर ने कांग्रेस तक पहुँचने की कोशिश नहीं की थी, लेकिन राष्ट्रपति चुनाव में केसीआर और कांग्रेस के बीच के मतभेद भी दूर हो सकते हैं। राष्ट्रपति चुनाव के लिए जब 21 जून को Yashwant Sinha को संयुक्त विपक्ष का उम्मीदवार घोषित किया गया तो 17 विपक्षी दलों में एक झारखंड मुक्ति मोर्चा भी शामिल रहा। जेएमएम नेता हेमंत सोरेन की झारखंड सरकार में कांग्रेस और लालू यादव की पार्टी आरजेडी भी शामिल है, लेकिन जैसे ही बीजेपी की तरफ से Draupadi Murmu को NDA का प्रत्याशी बना दिया गया, हेमंत सोरेन के लिए विपक्ष के साथ खड़ा रहना मुश्किल लगने लगा। Draupadi Murmu भी झारखंड की राज्यपाल रह चुकी हैं और झारखंड में आदिवासी वोट बहुत मायने रखता है। हेमंत सोरेन के लिए Draupadi Murmu को छोड़कर Yashwant Sinha को सपोर्ट करना राजनीति में कुल्हाड़ी पर पैर मारने जैसा हो सकता है। ऊपर से हेमंत सोरेन के Draupadi Murmu से व्यक्तिगत रिश्ते भी काफी गहरे बताए जाते हैं। ऐसे में जेएमएम अब तक फैसला नहीं कर पाई है कि वो किसे समर्थन देंगे। गठबंधन धर्म कहता है कि उन्हें Yashwant Sinha को अपना समर्थन देना चाहिए, तो वहीं सिर्फ अगर बात जाति पर आती है तो हेमंत सोरेन NDA के साथ भी जा सकते हैं। लेकिन केसीआर के समर्थन के बाद उम्मीद की जा रही है कि वो विपक्ष के उम्मीदवार Yashwant Sinha को अपना समर्थन दे सकते हैं। अगर ऐसा होता है तो NDA उम्मीदवार Draupadi Murmu की मुश्किलें बढ़ सकती हैं, वहीं Yashwant Sinha की दावेदारी मजबूत होगी। राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी प्रमुख शरद पवार ने कहा कि राष्ट्रपति चुनाव में विपक्षी दलों को अपने उम्मीदवार Yashwant Sinha की जीत सुनिश्चित करने के लिए पूरी कोशिश करनी चाहिए। उन्होंने कहा कि अगर कोई राष्ट्रपति चुनाव के अंक गणित पर नजर डाले तो स्थिति उतनी खराब नहीं है जितनी बताई जा रही है और विपक्षी दलों को अच्छी लड़ाई लड़ने के लिए ठोस प्रयास करने होंगे। जब हम चुनाव लड़ते हैं तो हम जीतने के लिए लड़ते हैं। जब दो उम्मीदवार हों तो दोनों जीत नहीं सकते। प्रत्येक उम्मीदवार के लिए स्थिति अलग है। ये मुकाबला सिद्धांतों के बारे में है। हमने Yashwant Sinha को अपने साझा उम्मीदवार के रूप में चुना है और उनकी जीत सुनिश्चित करने के लिए हर संभव प्रयास करना हमारी जिम्मेदारी है। परिणाम कुछ भी हो, हम इसके बारे में बाद में बात कर सकते हैं। इस बार राष्ट्रपति चुनाव में मुकाबला काफी दिलचस्प है। ये लड़ाई बीजेपी बनाम बीजेपी की है, क्योंकि Yashwant Sinha ने 25 साल से ज्यादा बीजेपी के लिए राजनीति की है, लेकिन आज उनकी लड़ाई मोदी और शाह की नीतियों के खिलाफ है। ऐसे में विपक्ष को मिले केसीआर के साथ ने बीजेपी को बैकफुट पर जरूर ला दिया है। तो ये थी हमारी स्पेशल रिपोर्ट। आपको हमारी ये रिपोर्ट कैसी लगी, नीचे कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दें और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें और लाइक करें। देखते रहें DB Live. नमस्कार।